मद्धिप्रदेश के जाबुआ जिले में 18 जोन 1944 को जन्ग गुआ वरवासी कल्यान को अपना जीवन बनाने वाले दिलित सिंग भुल्या था जब उन्होंने वनवासीों की तकलिफों को नस्तीक से समझा तो उन्हें एहसास हुआ कि राजनीत में जाकर ही नीद्यां बतली जा सकती है इस तरह उनका राजनीत में प्रवेश हुआ आगे चलकर तेंदुपत्ता एकत्र करने वाले बनवासियों के हित में उन्होंने काफी काम किया यही नहीं उनकी मांग पर 1999 में अटल विहारी वाजबई की सरकार में अलग जनजातिय मामलों के मंत्राले का गठन हुआ भूयाजी की अध्यक्षता में ही एक आयोग बनाये गया जिसकी सिफारिश पर जनजातियों के हित में पेसा जैसे कानून बनाये गये